हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम पढ़ने जा रहे हैं physics class ninth. Class ninth का चैप्टर मोशन पढ़ेंगे कि मोशन होता क्या है। अगर कोई एक राम लाल यहां खड़ा हुआ है तो क्या बोलेंगे आप कि ये क्या कर रहा है? ये तो खड़ा हुआ है ना, तो मतलब ये रेस्ट पर है। अगर ये खड़ा है इसका मतलब क्या है? ये रेस्ट पर है, ये रुका हुआ है, ये चल नहीं रहा है। लेकिन अगर ये दौड़ने लगे, अगर ये दौड़ने लगे, भागने लगे, तो क्या करेगा ये? तो ये भागेगा तो क्या कहते हैं उसको भागने को? तो ये मोशन करेगा। तो ये क्या करने लगा? मोशन। कार चल रही है तो कार क्या कर रही है? मोशन। पेन गिर रहा है तो पेन क्या कर रहा है? मोशन। तो कोई भी चीज अगर रेस्ट, रेस्ट मतलब रुकी हुई से चलने लगे, अगर रुकी हुई चीज से अगर कोई चीज चलने लगे तो वो चीज किस में आ जाती है? मोशन में। तो यही हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे कि मोशन क्या होता है। मोशन को और अच्छे से समझेंगे इस चैप्टर में, बहुत अच्छे से समझेंगे। तो मोशन को समझने से पहले आपको कुछ चीज़ें समझनी पड़ेंगी। आपको सबसे पहले पता करना पड़ेगा कि रेस्ट क्या होता है। रेस्ट मतलब होता है कि कोई चीज़ रुकी हुई है, और इसका उल्टा क्या होता है? इसका उल्टा होता है मोशन। मोशन मतलब कोई चीज़ चल रही है, मोशन में है, चल रही है मतलब मोशन में है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए कि distance क्या होता है, displacement क्या होता है, velocity क्या होती है, speed क्या होती है, acceleration क्या होता है। ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, ये बेसिक है। अगर आपको ये चीजें पता है, ये चार पांच चीजें, तो आपको ये चैप्टर बहुत अच्छे से आता है। इनको मैं समझाता हूं। पहले आपको एक चीज बताता हूं कि दुनिया में फिजिक्स के अंदर चीजों को दो कैटेगरी में बांटा हुआ है। कोई भी चीज को दो कैटेगरी में बांटा है, दो कैटेगरी।
एक scaler, एक vector. Scalar quantity, vector quantity. Scalar क्या होता है, scaler क्वांटिटी क्या होती है, सुनो ध्यान से। मैंने क्या बताया, फिजिक्स के अंदर कुछ भी चीज, दो चीजें बटी हुई है, या तो चीज scaler है या तो वो vector है। तो ये होता क्या है scaler और vector, ये समझते हैं। scaler मतलब सिर्फ एक नंबर। अगर मैं बोलूं टाइम कितना हो रहा है तो आप बोलोगे दो बज के पाँच मिनट, छः बज के आठ मिनट, दस बज के पच्चीस मिनट, सिर्फ एक आप नंबर बोलोगे आप मुझे। मैं पूछूँगा टेम्परेचर कितना है, आप बोलोगे तीस डिग्री सेल्सियस, पचास डिग्री सेल्सियस, दस डिग्री सेल्सियस। मैं पूछूँगा आप कितने लंबे हैं, एक फुट, दो फुट, तीन फुट, चार फुट, एक नंबर बताओगे आप, सिर्फ एक नंबर। तो वो न-, अगर सिर्फ नंबर बताया जा रहा है तो वो scaler के अंदर आएगा, सिर्फ नंबर बताया जा रहा है। नंबर को फिजिक्स के लैंग्वेज में मैग्नीट्यूड कहते हैं। तो जिस भी चीज के पास सिर्फ नंबर होता है, मतलब सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, उसे scaler कहते हैं। जिसके पास सिर्फ मैग्नीट्यूड होता है, मैग्नीट्यूड मतलब एक नंबर ओनली, सिर्फ एक नंबर, जिसके पास नंबर होता है उसे scaler कहते हैं। और vector क्या होता है, इसको बताने से पहले आप एक बात समझो। ये ए है, ये बी है। मैंने कहा सौ मीटर की रेस है, मैंने आपको नंबर दे दिया कि सौ मीटर, जो पहले पहुंचेगा या जो जीतेगा उसको मैं इनाम दूँगा। एक भाग रहा है इस तरफ, एक भाग रहा है इस तरफ, क्या कभी कोई किसी से पहले पहुँच सकता है? अब आप बोलोगे दुनिया पूरी सर्कल लगा के आ जाएँगे, इतना भी नहीं भागना, सौ मीटर की रेस है सिर्फ। तो अलग-अलग जगह भाग रहे हैं, एक ऊपर भाग रहा है, एक नीचे, मतलब सौ मीटर तो भागे लेकिन जीता कोई नहीं। इसका मतलब अलग डायरेक्शन में भाग रहे थे सब। तो दो नंबर तो जरूरी है ही कि भागना कितना है, साथ में ये भी जरूरी है कि किस डायरेक्शन में भागना है। तो वो चीज आता है vector में। vector में मैग्नीट्यूड तो होता ही है, मैग्नीट्यूड तो होता ही है, मतलब नंबर तो होता ही है, सौ मीटर, दस मीटर, कितना भी नंबर तो होता ही है, साथ में इसमें डायरेक्शन भी होती है, साथ में इसमें डायरेक्शन भी होती है आपको कि इस डायरेक्शन में जाना है। सौ मीटर की रेस है, सौ मीटर ईस्ट में जाना है, पूरब दिशा में, सौ मीटर वेस्ट में जाना है, तो दोनों ईस्ट जाएँगे। तो दोनों जब सौ मीटर की रेस है और डायरेक्शन बता दी सीधा जाना है, तो सभी भा-, एक साथ भागेंगे और जो पहले पहुँच गया वो जीत गया।
तो scaler में सिर्फ नंबर होता है, सिर्फ नंबर का मतलब सिर्फ नंबर कि कोई चीज कितना है, कितनी चीज है। vector में कितना तो होता ही है, साथ में डायरेक्शन भी होती है कि भागना है तो किस डायरेक्शन में भागना है। ये पेन अगर मैं ड्रॉप करूंगा तो ये नीचे गिरेगा, तो इसके पास एक डायरेक्शन है। ये पेन नीचे गिरा, डायरेक्शन है, कितनी speed में गिरा वो तो नंबर है, कितनी speed में गिरा वो एक नंबर है, इसमें नंबर तो ये भी है ये भी है, लेकिन डायरेक्शन में नीचे गिरा, नीचे मतलब ये डायरेक्शन है, नीचे हमेशा नीचे ही है ना, तो इसमें डायरेक्शन भी आ गई। तो दो ही चीज होती हैं, या तो scaler या तो vector. समझ आया होगा scaler और vector. अब समझाते हैं, अगर दूरी नापनी है, distance अगर नापना है तो scaler में आप नापते हो distance, distance, और वही आपको अगर vector में लंबाई नापनी है तो आप नापोगे displacement. अब ये अलग-अलग क्यों? मैंने बोला दोनों दूरी है, यहां से यहां तक की distance ही है, तो नाम अलग-अलग क्यों है? एक scaler एक vector क्यों है? समझाते हैं। displacement, displacement, distance और displacement दोनों का मतलब यही होता है दूरी, कोई कितना दूर है, दूरी ही होता है दोनों का मतलब, लेकिन नाम अलग क्यों है वो सुनो। distance का मतलब होता है एक्चुअल पाथ कवर, मतलब असलियत में कितना चले। एक पॉइंट ए है ये, ये एक ये पॉइंट बी है, इसको इसके घर जाना है, या एक रास्ता ये है रोड वाला, तो इंची टेप लेके जाओगे, नापते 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 पहुंचोगे तो बोलोगे दो किलोमीटर चला मैंने, तो तुमने असलियत में इतना चला है, असलियत में, तो वो distance हो गया, असली में जितना चला, actual path covered is called distance, असली में कितना चला वो distance कहलाएगा। displacement क्या होता है? displacement होता है shortest distance, shortest distance. Displacement is what? Shortest distance, shortest distance, सबसे छोटा रास्ता। आप मुझ, आप मुझे ये बताओ, ए और बी के लिए सबसे छोटा रास्ता क्या हो सकता है?
सबसे छोटा रास्ता हमेशा एक स्ट्रेट लाइन होती है, सीधी लाइन। ये सीधी लाइन है, इससे छोटा कुछ हो ही नहीं सकता। चल के देख लो आप, नाप के देख लेना, अगर पेंसिल से अगर बना के देख लेना कॉपी में, स्केल से नाप के देख लेना, सबसे छोटा रास्ता एक स्ट्रेट लाइन होती है। तो displacement मतलब व्हाट? छोटा रास्ता। छोटा रास्ता कैसा होता है? सीधी लाइन। तो है तो दोनों दूरी ही, कितना चले। यहां मान लो एक ही किलोमीटर चला क्योंकि छोटा रास्ता था, ये दो किलोमीटर चला क्योंकि लंबा रास्ता था। लंबा रास्ता है distance, छोटा रास्ता है displacement, बात खत्म। तो क्या distance और displacement सेम हो सकते हैं? यस। इस रास्ते को मैंने हटा ही दिया, लो अब मैं यहां से यहां जाऊंगा तो असलियत में कितना चला? इतना ही चला। तो distance भी सीधी लाइन है। और अगर मैं पूछूं कि displacement कितना है, मतलब छोटा रास्ता कितना है, है तो सीधी लाइन, तो displacement भी तो उतना ही है। तो distance और displacement इक्वल हो गए इस केस में। distance, distance और displacement इक्वल हो गए, ठीक है। अब आती है velocity और speed की बात। देखो कोई गाड़ी चला रहे हैं, कोई 30 किलोमीटर पर सेकेंड पर आवर की speed से भगा रहा है, कोई 50 किलोमीटर पर आवर की speed से भगा रहा है, कोई 100 की speed से भगा रहा है। तो जो speed है ना वो पढ़ रहे हैं हम, ठीक है। speed, कोई कितने जल्दी कोई चीज़ कितनी तेज, कितनी तेज भगा रहा है कोई चीज़, ये कितना फास्ट मूव करे, कितना तेज चले। तो जैसे ये दोनों भाई भाई थे, बस एक scaler और एक vector हो गया, मतलब एक ही है। ऐसे ये दोनों भी भाई भाई ही हैं, दोनों का मतलब एक ही है, बस एक में डायरेक्शन होती है, एक में डायरेक्शन नहीं होती। रेस लगानी है, 30 किलोमीटर पर आवर से चलना है, मतलब 100 किलोमीटर पर आवर से चलना है, 100 की speed से तो चला रहे हो, लेकिन आपको ये नहीं पता चलाना किस डायरेक्शन में है। एक भगा रहा है नॉर्थ, एक भगा रहा है साउथ, जीतेगा ही नहीं कोई। तो अगर सिर्फ मैंने आपको नंबर दे दिया कि 50 से चलाओ, सिर्फ नंबर, अगर scaler बोला ना, scaler मतलब सिर्फ नंबर की 30 से भगाओ, 50 से भगाओ, तो वो आ जाता है scaler में। क्या होता है? speed होती है scaler में। क्या होती है? speed. अगर मैंने बोला 30 से भगाओ लेकिन ईस्ट में भगाओ, 30 से भगाओ, मेरे सीधे भगाओ, सीधा मतलब मैंने डायरेक्शन दे दी सीधा, मेरे पीछे भगाओ, पीछे मतलब डायरेक्शन दे दी सीधी, तो अगर मैंने डायरेक्शन भी दे दी तो वो हो जाती है velocity. speed में डायरेक्शन भी दे दी तो वो velocity हो जाती है। क्या हो जाती है? velocity. velocity, velocity समझ आया? velocity मतलब है तो वही speed, लेकिन डायरेक्शन भी दे दी मैंने। speed और velocity एक ही बात है, इसमें मैंने डायरेक्शन नहीं बताई, इसमें मैंने डायरेक्शन बता दी।
acceleration क्या होता है? अभी मैं इन सबको फिर से रिपीट करूंगा। acceleration क्या होता है? acceleration होता है कि कितने जल्दी आप speed बढ़ा रहे हो। अभी गाड़ी जीरो पे थी, अचानक से एस्केलेटर घुमाया, धर। एस्केलेटर नाम क्यों होता है उसको? एस्केलेटर कहते हैं जिसको घुमाते हैं बाइक में। एस्केलेटर क्यों कहते हैं उसको? क्योंकि वो एस्केलरेट करता है speed को। एस्केलरेट करने का मतलब क्या? speed बढ़ाना। देखना गियर डाल के उसको घुमाओगे ना, कांटा घूम घूमेगा पूरा ऐसे, जीरो से पूरा जितनी speed, जितनी देर तक घुमाए रहोगे उसको। तो acceleration मतलब speed का बढ़ना टाइम के साथ, speed या velocity, velocity का टाइम के साथ बढ़ना acceleration कहलाता है। अभी एस्केले तो अब मैं इनकी definition या समझाता हूँ आपको, जो मैं बताऊंगा वो आप लिख लेना। यस, यहीं लिख देता हूँ मैं कि distance क्या होता है, एक्चुअल पाथ कवर सबको पता है। displacement क्या होता है, स्टार्टिंग पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का distance. तो मतलब इसका क्या हो गया, फाइनल कहाँ पे पहुंच गए थे माइनस पहले कहाँ पे थे, मतलब पहले वही distance ही है, पहले कहाँ थे और पहुंच कहाँ गए, दोनों को माइनस कर दो, displacement मतलब शॉर्टेस्ट, छोटा रास्ता। मैंने अभी आपको बताया speed और velocity क्या होता है कि कितनी तेज चला रहे हो, है ना, कितनी देर में। तो देखो कितनी जल्दी तुम यहाँ से ए, ए से बी पहुंचे, कितने जल्दी, कितने जल्दी मतलब टाइम की चीज आ रही है। तो speed होता है, speed होता है distance कवर, मतलब तुमने distance कवर कर लिया, distance cover covered in a unit time, मतलब एक सेकेंड में कितना distance चला तुमने, तभी तो पता चलेगी तुम्हारी speed कितनी है। अब अगर मैं बोल दूं कि टाइम मैंने बोल दिया ले लो जितना लेना है, और तुम पचास साल बाद तुम वहाँ पहुँचे अमेरिका, तो उसकी तो तुम्हारी speed तो बहुत स्लो हो गई फिर। और एक बंदा एयरपोर्ट से, एयरप्लेन से गया उड़ के एकदम, तो उसकी speed ज़्यादा थी। मतलब हर सेकेंड कितना चल रहे हो, हर एक सेकेंड में तुम कितना चल रहे हो वो speed होती है, हर एक सेकेंड में कितना चल रहे हो। एयर जैसे मैं कार चला रहा हूँ तो हर एक सेकेंड, हर एक सेकेंड में मैं तीन मीटर चल ले रहा हूँ, तीन मीटर हर एक सेकेंड में, या धीमे चला रहा हूँ इसलिए तीन मीटर चल लिया हर सेकेंड में। पैदल चल रहा हूँ हर एक सेकेंड में पचास सेंटीमीटर चला, या फिर ए, एक मीटर मान लो भाग रहे हो तो एक मीटर चल लिया तुमने एक सेकेंड में, तो speed इसकी ज़्यादा हुई ना। तो कितनी देर में कितना चल रहे हो वो होती है speed या velocity, एक ही बात होती है, बस डायरेक्शन पता, डायरेक्शन हो जाए तो velocity, डायरेक्शन नहीं है तो speed होती है, एक ही बात है। तो क्या होती है, अभी मैंने क्या बताया, कितना distance कितने टाइम में चल रहे हो।
Distance cover in unit time. तो velocity speed का क्या फॉर्मूला हो गया? speed का फॉर्मूला हो गया distance अपॉन टाइम, कि distance कितने टाइम में, distance कितने टाइम में। समझ आया? अब समझते हैं velocity. velocity का फॉर्मूला क्या होता है? मैंने अभी क्या बताया, velocity मतलब speed, एक ही बात है, बस डायरेक्शन दे दी मैंने। तो यही है rate of change of displacement, मतलब displacement मतलब अभी कहाँ हो, फाइनल कहाँ पहुंच गए, displacement. एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट के बीच का distance कितनी देर में चेंज हो रहा है। speed scaler है इसलिए इसमें distance ले लिया, ये vector है इसलिए displacement ले लिया। scaler और vector समझा ही चुका मैं। तो velocity क्या है? vector है, इसलिए मैंने लिया displacement. तो rate of change of displacement मतलब displacement चेंज हो रहा है कितने कितने टाइम में। तो चेंज कभी भी दिख जाए ना, चेंज, चेंज क्या होता है? चेंज मतलब पहले कितना था माइनस अभी कितना है। जैसे एक केक है, मैंने उससे आधा हिस्सा खा लिया तो कितना चेंज हो गया उसमें, पहले एक था माइनस आधा, ए, एक केक था, ठीक है, उसका तीन हिस्से थे, मैंने एक हिस्सा खा लिया तो कितना चेंज आ गया इसके अंदर। तो चेंज कैसे आएगा? पूरे में से, पूरे में से मेरा वाला घटा दो, आ गया चेंज टू थर्ड का। अब कितना बचा ये? टू थर्ड बचा ना, फ्रैक्शन आता होगा आपको, नाइन्थ में पहुंच गए तो। तो चेंज मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, तो यही है इसकी, इसकी definition. इसकी definition है रेट, रेट मतलब कितनी देर में, rate of change of displacement in a unit time, in a unit time. अब इसकी फॉर्मूला क्या बनेगा? क्या बोला मैंने? चेंज ऑफ displacement मतलब displacement चेंज मतलब final displacement minus initial displacement, D final minus D initial, final displacement minus initial हो गया चेंज का मतलब change of displacement in unit time, in unit time मतलब डिवाइड कर दो टाइम से, ये आ गई आपकी velocity का formula, rate of change of displacement in a time, rate of change of displacement in a time is called velocity. समझ आ गया? अब आता है scaler क्या होता है, सॉरी acceleration क्या होता है। acceleration होता है velocity का चेंज होना टाइम के साथ, यही बताया, रेट ऑफ चेंज, चेंज आ गया मतलब final velocity minus initial velocity. तो इसका ही फॉर्मूला आप लिख लो, रे definition लिखो, definition से फॉर्मूला बनेगा, rate of change of velocity In a time, in a unit time, हर एक देर में कितना चेंज हो रहा है इन अ यूनिट टाइम, मतलब velocity final minus velocity initial upon time is called acceleration. कि velocity कितनी चेंज हो रही है टाइम के साथ, velocity कितनी चेंज हो रही है टाइम के साथ, उसे acceleration कहते हैं। समझ आया आपको? आशा करता हूं समझ आया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम इस सभी पे क्वेश्चंस लेंगे कि एक ए पॉइंट है, चल रहा है तो कितनी देर में आगे पहुंचेगा, ये मैंने छोड़ दिया तो कितनी देर में नीचे गिरेगा, मैं कितनी, कितनी speed बढ़ाऊं कि तीन सेकंड में वहां पहुंच जाऊं, मैं कितनी देर में तीस मीटर पर सेकंड से नब्बे मीटर पर सेकंड तक बढ़ा सक पहुंच जाऊं, कितनी speed में acceleration बढ़ाऊं। तो एक ट्रक आ रहा है उसको मैं कितना धक्का दे के कितना ताकत लगाऊं कि वो रुक जाए, मतलब सब कुछ पढ़ेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे। ये इंट्रोडक्शन था कि distance, displacement, velocity, speed, acceleration होती क्या है। I hope समझ आया होगा। Thank you.